Hello student, welcome back to my YouTube channel Arihant lecture. Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले 4 मार्च को class 10th में आने वाला इंग्लिश का बिल्कुल वायरल पेपर और 110% ये पेपर में प्यारे बच्चों 110% आएगा, ठीक है। ये 824 आईएम का पेपर है जो बिल्कुल वायरल हो चुका है पेपर, और 4 मार्च को आप जाकर सिर्फ इन प्रश्नों के उत्तर को छाप देना और ये आपके बोर्ड एग्जाम में छपे हुए हैं, ठीक है। प्यारे बच्चों, ये जो क्वेश्चन है इस ये एक मॉडल पेपर है, ठीक है, और इसमें जितने भी क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो कि बोर्ड एग्जाम में आएंगे, ठीक है। और देखो, हमने बताया था कि हमें अंठानवे परसेंट लाकर स्टेट लेवल में अपना एक रैंक हासिल करना, तो ये मैं टारगेट अपना पूरा करवाऊंगा आपसे, ठीक है। अंठानवे परसेंट लाना है। ये है 2024 इंग्लिश का पेपर। अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो आप एक लकी इंसान, क्योंकि आपको 70 में 70 नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता। अगर एग्जाम से एक घंटे पहले भी इस वीडियो को देख लेते हो आप, तो आपको ना 70 में 65 नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। तो ये समय आपको रोल नंबर यहाँ पे लिख लेना, अपना नाम लिख लेना, और ये होता है आपका 70 मार्क्स का ये होता है पेपर, और इसके लिए आपको समय 3 घंटे 15 मिनट दिया जाता है प्यारे बच्चों। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शन दे रखा है, जिसमें बोल रखा है कि फर्स्ट 15 minute are allowed to the candidate for regarding to question paper, ठीक है। यहाँ पे 15 मिनट आपको परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया जाता है। ये सिंपल कुछ निर्देश दे दिए गए, इसे आप पढ़ लेना, इसको पढ़ के मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। यहाँ से शुरू होता है पार्ट ए, जिसमें 20 मार्क्स के बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके लिए बोर्ड आपको एक 1 आवर का समय प्रोवाइड कराता है, जिसके लिए पर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए 3 मिनट का समय दिया जाता है। यहाँ पे देता है question 1 2 3, read the following passage carefully and answer the question that follow, ठीक है। तो यहाँ पे है कि देखो, a rich man had kept a dog to guard his house at night. In the day, day time the dog was tied with a chain to a heavy stone and was free at night, ठीक है। यानी दिन में उसे बांध कर एक चैन से रखा जाता था और उसे रात में फ्री कर दिया जाता था, ठीक है। ये चीजें हैं, इसको आप पढ़ोगे तो इसके नीचे 3 क्वेश्चन दिए गए, उनको आपको आंसर लिखना है। पहला क्वेश्चन ये है कि what was the duty of the dog, dog की ड्यूटी क्या थी। यहाँ पे a rich man had kept a dog guard his house at night, ठीक है, यानी रात में उसकी ड्यूटी थी, दिन में उसे फ्री कर दिया जाता था, रात में फ्री कर दिया जाता, दिन में उसे सिकड़े से बांध कर रखा जाता था। To guard his house at night, ठीक है, मतलब कि वो क्या करता था, वो उसके रात में उसके घर का गार्ड था, ठीक है, गार्ड जिसको बोलते हैं, to a guard his house at night, ठीक है, ये वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसमें क्या क्या दिया है, to bark all the day, to welcome the stranger, to sleep at the gate, नहीं, उसका ये काम था to guard his house at night. Option number A आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दूसरा नंबर क्वेश्चन था कि what happened to the bird one day, ठीक है, यानी कि जो बर्ड थी वन डे क्या हैपेंड कैसे होगी। यहाँ पे देखो दे रखा है, was glad to have someone to play with, one day the bird fell into a tub full of water not very far away, ठीक है, तो इसका आंसर आपको इसी मिलेगा कि क्या है, was catch in a net, fell into tub full of water, fall down on the ground, broke one of his leg. ठीक, तो ये वाला ऑप्शन करेक्ट हो रहा है आपका B, fell into tub full of water. ठीक है, यहाँ पे देखो दे रखा है हैवी यहाँ पे, ठीक है, one day the bird fell into tub full water, तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं तीसरा क्वेश्चन। तीसरा नंबर है कि which word is nearly close to watch use in the passage. ठीक है, वॉच, वॉचमैन होते हैं जैसे वो गार्ड के ही रूप में काम करते हैं, अवेक है कि पेट्रोल है कि लुक है कि गार्ड है। ठीक, तो यहाँ पे गार्ड, वॉच का मतलब वॉचमैन जो होते हैं उसी का क्या मतलब एक निकल रहा है, गार्ड निकल रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे है question 4 to 8, choose the correct option to the answer the following question. यहाँ पे कि the patient had died before the doctor come, had come, has come, will come. ठीक है, तो यहाँ पे आपका क्या होगा, केम, यानी कि the patient had died before the doctor came, यानी कि पेशेंट के मर जाने के बाद डॉक्टर आया। ठीक है, यहाँ केम वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पांचवा नंबर क्वेश्चन है one who looks at the dark side of life, optimist, fatalist, pessimist, altruist. ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका पांचवा में होगा ये पेसिमिस्ट। ठीक है, तो ये चीजें भरी जाएंगी। छठवां क्वेश्चन है कि rearrange the following word आप word cluster to make the sentence meaningful. यहाँ पे आपको मीनिंगफुल बनाना है सेंटेंस। ठीक है, क्या क्या कैसे कैसे रहेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको the rats, ठीक है, सब्जेक्ट क्या मिल रहा है, the rats, the rats, इसके बाद आपको हेल्पिंग वर्ब क्या मिल रहा है, गेव, गेव, इसके बाद अस, इसके बाद ए ग्रेट, ठीक है, a great deal, a great आपका यहाँ पे डील ट्रूबल। ठीक है, यहाँ पे ये वाला ऐसे बनेगा, यानी कि आपका the rats पहले नंबर पे रहेगा, इसके बाद हेल्पिंग वर्ब दूसरे नंबर पे रहेगा। ठीक है, इसमें देख लेते हैं क्या करेक्ट हो रहा है, the rats gave us a great deal of the trouble, तो आपका ऑप्शन नंबर पहला ही करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सातवां नंबर क्वेश्चन है कि which of the word is an adjective, यानी कि इसमें एडजेक्टिव वर्ड कौन सा है। ठीक है, he killed a poor bird with stone. ठीक है, तो पुअर है कि बर्ड है कि स्टोन है कि विथ है, तो यहाँ पे आपका पुअर जो है ना ये इसमें क्या है, एडजेक्टिव है। अब यहाँ पे आठवां नंबर पे है कि हिमालयाज लाइट to the north of India. A Himalaya रहेगा कि एन हिमालय रहेगा कि द हिमालय रहेगा कि नो आर्टिकल रहेगा। ठीक है, तो आप जानते हो कि जो भी महान चीजें होती जो भी हस्तियां होती हैं उनके आगे द लगता है। जैसे हिमालय एक है तो द लगेगा, सूरज आपका एक है तो द लगेगा, ठीक है, और गंगा नदी एक है तो द गंगा लगेगा। तो ऐसे में महान चीजों में और जो चीजें एक ठो रहती है प्रकृति में उसके आगे द लगाया जाता है। तो यहाँ पे the Himalaya lie to the north of India. इसके बाद है question nine to ten, read the following, ठीक है, read the passage carefully and choose the correct option to the answer the following question that follow. यहाँ पे दे रखा है कि देखो ये एक पैसेज दे रखा है, आपको सिंपल इसको पढ़ लेना, ठीक है। इसमें पहला क्वेश्चन है who is the speaker of this line, यानी ये जो लाइन है इसकी स्पीकर कौन है। देखो यहाँ पे but then I slowly saw that not only was I not free but my brother and sisters were not free. I saw that is was not just my freedom that was curtailed but the freedom of everyone who looked like I did. That is when I joined the Afri-, African National Congress and that is when the hunger for my own freedom became the greater hunger for the freedom of my people. It was this desire for the freedom of my people to live their lives with dignity and the self-respect that animated my life, that transformed a frightened young man into a bold one, that drew a law abiding यहाँ पे attorney to become a criminal, that turned a family loving husband into a man without a home, that forced a life loving man to live like a monk. ठीक है, तो यहाँ पे इसमें speaker, who is the speaker of the of these lines, ठीक है, a congressman, Nelson Mandela, a husband, the former ruler. तो यहाँ पे जो इसमें स्पीकर है वो नेल्सन मंडेला ये चीजें कह रही है कि मेरे अधिकारों का हनन हो रहा है, प्रत्येक व्यक्ति को कैसा अधिकार होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। दसवां क्वेश्चन है कि what was the desire of the speaker in the above passage, freedom for all his countrymen, freedom for him only, the capture the throne of South Africa, to eliminate the rule of Pretoria government. ठीक है, तो यहाँ पे किस चीज के बारे में बात की जा रही है, freedom for all, all his countrymen, ठीक है, सभी के स्वतंत्रता के लिए बात की जा रही है इस पैसेज में। इसके बाद थर्टीन नंबर क्वेश्चन है कि choose the correct option to the answer the following question. Lencho wrote to God, if you do not help me my family and I will go Go to the dogs, dry, mad की हंगरी, क्या भरा जाएगा? तो बिल्कुल सिंपल था कि आपने देखा होगा कि इसमें हंगरी के कारण, मतलब कि वो ये जो लेंचो रहता है, लेंचो रोड टू गॉड, पत्र भगवान को लिखता है, if you do not help, अगर आप मेरी हेल्प नहीं करते हो, my family and I will go, मेरा परिवार और मैं हंगरी, हंगरी दिस ईयर, इस साल भूखा रह जाएँगे। ये चीजें तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो गया, करेक्ट हो गया। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है कि what was Valli Mai called in short. ठीक है, वैली माई कॉल्ड इन शॉर्ट क्या है, वली है कि वेलू है कि वली माई है कि वलम्मा है? तो यहाँ पे बारह का जो करेक्ट होगा वो वली होगा, option number A. Thirteen number question है, ठीक है, कि यहाँ पे Fuentes had a great concern for, किस चीज के लिए ग्रेट था? तो ये जो था ना, ये the operation of the native American, ठीक है, ऑपरेशन ऑफ नेटिव अमेरिकन, ये चीजें करेक्ट था। इसके बाद क्वेश्चन है चौदह से पंद्रह, read the given extract and choose the correct option to the answer the following question. ठीक है, यहाँ पे कि the fog comes on little cat feet, it sits looking over, over harbour and city on silent hunches and then move on. यहाँ पे कि how does the fog come, ठीक है, one little cat feet, one lit-, one little bat wings, one horse back on its own feet. ठीक है, तो इसमें क्या करेक्ट होगा ये हमसे पूछ रखा है। तो यहाँ पे ऑन लिटिल कैट फीट, ठीक है, ऑन लिटिल कैट फीट ये है, तो यहाँ पे option number on little cat feet correct हो जाएगा। इसके बाद फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, name the poet of the above sad lines. इस सैड लाइंस यानी दुखी लाइन का जो एबव है, ठीक है, sad lines, name of the poet, इसके जो कवि है उसके नाम आपको बताना है। तो यहाँ पे Carl Sandburg, Robert Frost, Walt Whitman, Leslie Norris. ठीक है, तो इसके जो आपके कवि हैं वो कौन कवि हैं, ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट लिखे, ठीक है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट लिखे हुए, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद सोलह नंबर क्वेश्चन है कि choose the correct option to the answer the following question. Tricki would tackled a meal at any hours because his only fault was attraction, hunger, willingness की ग्रीड। ठीक है, तो यहाँ पे आपका जो ग्रीड वाला ऑप्शन है तो उसे ग्रीड महसूस होता था, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे कि मिसेज यहाँ पे लोइजल सोफर्ड फ्रॉम, ठीक है, the poverty of her apartment, the shabby walls, the once chairs, all A B and C are correct. ठीक है, तो यहाँ पे सत्रह का आपका all A and B and C all correct. ठीक है, इसके बाद अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि at the clinic the doctor gave Tricki फ्रूट्स एंड द वेजिटेबल दिया कि इंजेक्शन दिया कि non food for two days कि चॉकलेट दिया। तो यहाँ पे उसको क्या दिया गया, no food for two days, यानी दो दिन तक भोजन ही नहीं दिया गया। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि इब्राइट्स ग्रेजुएट फ्रॉम, कहाँ से इब्राइट ग्रेजुएट थे, कैम्ब्रिज से कि हार्वर्ड से कि ऑक्सफोर्ड से कि लंदन से, ठीक है। तो जो इब्राइट आपके ग्रेजुएट हुए थे वो ऑक्सफोर्ड से हुए थे, ठीक है। इसकी डिक्शनरी भी काफी फेमस डिक्शनरी है ऑक्सफोर्ड की, और एक काफी बड़ा एक वो यूनिवर्सिटी है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन की रामलाल एल्डेस्ट डॉटर वाज, कौन थी उसकी बड़ी पुत्री, राधा थी कि रेखा थी कि सुलेखा थी कि कमला थी, ठीक है। तो वो राधा थी उसकी बड़ी पुत्री, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ से आता है नेक्स्ट की पार्ट बी। पार्ट बी में आता है आपका रीडिंग, यही से हमारी कॉपी लिखने की शुरुआत हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे read the following passage carefully and answer the question given below it. सबसे पहले आपको इस पैसेज को पढ़ना है एंड इसके नीचे दिए गए क्वेश्चन के आंसर को लिखना है। ए नंबर में आपको कह रहा है कि what had been the great lesson of the Upanishad है, ठीक है। इसमें आपको खोजना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि, अ, that had been the great lesson of the Upanishad, fear breeds, यहाँ पे fear breeds evil, weeping and wailing, थी had been enough of that, enough of softness, ठीक है। तो ये इसका पूरा आंसर हो जाएगा। कैसे लिखना है, तो यहाँ पे लिखा हमने द ग्रेट, ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हो कि the great lesson of Upanishad, fears breeds evil, weeping and wailing, यहाँ पे the had been enough of that, enough of softness, ये पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका उत्तर हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। दैट यहाँ से हैड से लेकर द ग्रेट मैन लगाकर the great man had been the greatest lesson of the Upanishad fears, ये पूरा आंसर इसका हो जाएगा। इसके बाद है कि what did the Vivekananda means by the Abhay, Abhay का मतलब विवेकानंद का क्या था, तो यहाँ पे अभय का मतलब दे रखा बी फियरलेस बी स्ट्रांग, ठीक है, यानी कि बी फियरलेस और बी स्ट्रांग होना चाहिए। तो यहाँ पे इसको लिखना है, देखो यहाँ पे बी नंबर डाल के लिखा गया है कि according to Vivekananda means Abhay be fearless be strong, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन है सी नंबर कि what is the real cause of man weakness in the world, ठीक है, यानी कि मनुष्य का जो रियल यानी वास्तव कारण है वीकनेस का विश्व में वो क्या है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे, ठीक है, इफ, ये पूरी चीज लाइन है इसका answer, if there is a sign in the, ठीक है, यहाँ पे sin in the world it is weakness, avoid all weakness, weakness is sin, ठीक है, वीकनेस इज डेथ, ये पूरी इसकी लाइन है। तो यहाँ पे लिखना है If there is a sin in the world it is weakness, avoid all weakness, weakness is sin, weakness is death. ये इनका कहने का मतलब है। इसके बाद है कि which word in the passage means God, ठीक है, गॉडलाइनेस। गॉडलाइनेस का क्या मतलब आया हुआ इसमें, तो यहाँ पे देखो इसमें है कि which word in the passage means the godliness, ठीक है, गॉडलाइनेस मतलब या आपका ये भगवान लेस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका हो गया ये डिविनिटी, यानी कि डिविनिटी मतलब दैवी हो गया, ठीक है, डिविनिटी, तो ये आया हुआ है। गॉडलाइनेस का मतलब क्या हुआ है, डिविनिटी, इसको लिख लेना। सेक्शन बी आता है आपका writing, write a letter to your friend inviting him to attend your brother's marriage. ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ब्रदर मैरिज सिस्टर मैरिज आपके बोर्ड एग्जाम में हर बार आता है, तो ये वाला तैयार कर लेना। हम 5 सबसे इंपॉर्टेंट ये लेटर राइटिंग और 5 सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन राइटिंग कराया हूँ, उससे बाद एक भी नहीं आएगा, 100% गारंटी, ठीक है, उसको तैयार कर लेना। And R write an application to the principal of your school complaining against inefficient supply of water in your school, मतलब कम पानी आ रहा है तो उसके लिए आप कंप्लेन लिखो। यहाँ पे तीसरे नंबर पे कि write and, uh, write a report on my town or city in about eighty to hundred words on the basis of the hints given below, यानी कि जो नीचे हिंट्स दिए उसी हिसाब से लिखना है, नेम लिखना है, ऑक्यूपेशन ऑफ द पीपुल लिखना है, its roads and the markets लिखना है, what it is known for, conclusion लिखना है, ठीक है। या तो आज आप इसको भी कर सकते हो, write an article to be published in newspaper on the importance of following the rules of the road in about eighty to hundred words on the basis of the points given below, ठीक है। Easy flow of the traffic saves our time, keeps up safe from the accident, ठीक है। यहाँ पे डी नंबर है कि कंक्लूजन इसको लिखो, follow traffic rules and the traffic constable. Next आपका क्वेश्चन यहाँ से आता है सेक्शन डी, जो कि लिटरेचर यहाँ से आता है। What does Anne Frank say about her father and the grandfather in her diary, ठीक है। तो अपने जो एनी फ्रैंक थी वो अपने फादर के बारे में और ग्रैंड फादर के बारे में क्या बताती थी अपने डायरी में, इस क्वेश्चन को मैंने करा दिया हूँ कई पेपर में, इसको तैयार कर लेना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आर में ये क्वेश्चन है, how do the people of Coorg differ from the Hindu man, mainstream, ठीक है, इसको तैयार कर लेना। बी नंबर है कि where were Pranjal and Rajveer going, what was Pranjal's father there, ठीक है, ये आसाम में जाते हैं और आसाम में इनके पिताजी टी के मैनेजर रहते हैं। इसका आंसर आपको मैंने इसी के पिछले वीडियो में बताया हूँ, ठीक है, वहाँ से आप तैयार कर लेना। या why was mister Keesing a teacher annoyed with her, ठीक है।
तो इसको हम सबसे पहले देख लेते हैं, आपको बता दूं थोड़ा सा आपके समझने के लिए इंपॉर्टेंट चीज है स्टूडेंट। इसका आंसर ये होगा, ठीक है, Rajbir and the Pranjal were going to Assam. Pranjal invite Rajbir to pass one summer vacation यानी गर्मी की छुट्टी with him in Assam where जहां Pranjal father was a manager in tea, ठीक है, टी चाय पत्ती वहां पे सबसे ज्यादा होती तो उसी के मैनेजर उसके पिताजी थे। ऐसे आंसर लिखना है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका है आर, ठीक है, कि why was Mister Keesing a teacher annoyed with her, ठीक है। या छठवां नंबर क्वेश्चन आप कर सकते हो कि how did the post office employees help Lencho, how did Lencho react to their help. तो यहाँ पे है कि the post master was very impressed with Lencho faith in God. In his life he had never seen such a letter. He decided to help. He gave a post of his salary. He collected money from his postal employees and a post from his friends. Lencho become angry to send the money short. यानी यहाँ कहने का मतलब कि जो पोस्ट मास्टर रहता है वो अपने जिंदगी में पहली बार ऐसा पत्र देखा होता है और वो जानते, वो समझता है कि यार किसी का भगवान में इतना ज्यादा विश्वास है, तो वो क्या कहता है कि अपने एम्प्लॉय जो होते हैं, मतलब उनके साथ काम करने वाले जो होते हैं, उनसे कुछ पैसा इकट्ठा कर कर ये सोचता है कि इसकी मैं कुछ हेल्प करूं और सत्तर सेवेंटी पीसोज भेज देता है। उसमें रिएक्शन पूछेगा कि क्या दिया लेंचो ने, तो लेंचो का रिएक्शन जो था वो एंग्री था, क्रोधित हो गया कि मुझे तीस पीसोज कम मिले हैं, ठीक है। ये आंसर हुआ। एंड, uh, ये चीज, ठीक है, यहाँ तक कंप्लीट हो गया। सातवां, why was Kisa Gotami in so much grief, what did she learn in the end, ठीक है। गौतमी सो मच ग्रीफ दुखी क्यों थी और what did she learn in the end, और लास्ट में क्या सीखती है, तो इसका आंसर देख लेते हैं। किस्सा गौतमी का जो पुत्र था वो मर गया था, डेड हो गया था। और किस्सा गौतमी को कुछ लोग कहते हैं कि आप सरसों के बीज उस घर से ले आओ जहां पे अभी तक किसी की डेड नहीं हुई होगी, ठीक है। तो दुखी होने के कारण उसका पुत्र मरना था और उसके वो क्या इंड में सीखती है इसके बारे में देखो। Kisa Gotami went, went door to door to take mustard take seeds, ठीक है, यानी कि सरसों की बीज को लेने के लिए, विच कॉल्ड केयर हिज, ठीक है, विच कुड केयर हिज, मतलब कि वो अपने डेड सन यानी मरे हुए बच्चे को बचाने के लिए। बट शी लर्न दैट, वो सीखा करती है, there was no house which was untouched by the death, यानी ऐसा कोई सा भी घर नहीं मिला जहां मृत्यु उसे टच ना की, छुई ना हो। Then she realised herself that death is the unavoidable and of everyone, मतलब कि जो मृत्यु है वो होती है और ये सभी के लिए है, ये चीज सीखती है, ठीक है।
इसके बाद है नेक्स्ट की सातवां नंबर की what does the poet compare their branches to in his poem the trees में किसकी कंपेयर करता है, ठीक है। और अगर ये क्वेश्चन नहीं जानते तो इसको आप write 4 lines of any poem prescribed in your syllabus. 4 line का एक पोएम लिखो जो कि आपकी copy of this line given in the this question paper, इस क्वेश्चन पेपर में ना आया हो। आठवां नंबर की write and central idea of any one of the following poems in about 40 to 50 words. Amanda पे लिख सकते हो, free fire, sorry free fire मैं कह रहा हूँ, फायर एंड आइस पे लिख सकते हो, फाग पे लिख सकते हो, ठीक है। नौवां नंबर क्वेश्चन है कि वाई वाज द, यानी आपको यहाँ पे answer any one of the following in about 30 to 40 word, यानी किसी एक क्वेश्चन का आपको आंसर देना है, ठीक है। Why was the doctor tempted to keep Tricki as the permanent guest, या who is the narrator of the story the thief story, what was his professions before he came to Anil, ठीक है। और अगर ये क्वेश्चन नहीं आता तो आप इसको हल कर सकते हो। Why did Matilda not want to go for all for the ball party, ठीक है। या तो आप यहाँ पे 10 नंबर कर सकते हो। Answer any one of the following in about 60 words. Why did the griffin enter the London store, what did he do there, उसके बारे में वो क्या सीखती है। Describe the role of the Bholi teacher in her life, ठीक है। तो देखो ये जो क्वे-, क्वेश्चन पेपर है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर, इसमें से कुछ क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। तो आप हो सके तो इसके जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसे तैयार कर लेना। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।